सीएम Nitish Kumar की बनारस में होने वाली रैली को लेकर के वार पलटवार का दौर लगातार जारी है और इसी कड़ी में JDU विधायक पकंज मिश्रा ने गिरिराज सिंह पर जमकर जुबानी हमला बोला है। उन्होंने कहा कि अगर इस देश में कोई सबसे बड़ा पिछड़ा और अति पिछड़ा का नेता है तो वह केवल Nitish Kumar हैं। मैं गिरिराज सिंह को यह बताना चाहता हूं कि बनारस में ही पहली रैली होगी और पहली रैली में ही सात लाख से ऊपर पिछड़ा और अति पिछड़ा लोग रहेंगे और नरेंद्र मोदी को इस बार पता चल जाएगा। पकंज मिश्रा ने कहा कि गिरिराज सिंह को अगर ज्ञान की कमी है तो पहले वो ज्ञान की नदी में डुबकी लगा ले और फिर उन्हें समझ में आएगा।
देखिए, सबसे पहला बात है कि इस देश में कोई सबसे बड़ा अगर अति पिछड़ा पिछड़ा का अगर नेता है तो वो आदरणीय मुख्यमंत्री श्री Nitish Kumar जी हैं। और मैं उनको एक चीज़ बता देना चाहता हूं कि बनारस में ही पहला रैली शुरू होगा और पहला रैली बनारस से शुरू होगा और बनारस में सात लाख से ऊपर पिछड़ा और अति पिछड़ा का वोट है। और नरेंद्र मोदी जी को इस बार बनारस में ही पता चल जाएगा। गिरिराज बाबू को अगर ज्ञान की कमी है तो ज्ञान की गंगा में जा कर के पहले जो है सो जा कर के ज्ञान की गंगा में जा कर के वो डुबकी लगावे। और मैं एक चीज़ कह देना चाहता हूँ कि बनारस से ही शुरू होगा और बनारस से शुरू हो करके और पूरे देश भर में रैली करेंगे आदरणीय मुख्यमंत्री Nitish Kumar जी। और अकेला नेता Nitish Kumar जी हैं कि पूरे देश से उखाड़ करके नरेंद्र मोदी को फेंकेंगे और इस देश का अगला प्रधानमंत्री अगर कोई होगा तो आदरणीय मुख्यमंत्री श्री Nitish Kumar होगा। और पूरा इंडिया गठबंधन को हमको विश्वास है कि इस देश का अगला प्रधानमंत्री अगर किसी को चुनने का काम करेगा तो आदरणीय मुख्यमंत्री श्री Nitish Kumar जी को चुनने का काम करेगा।
लेकिन सवाल ये भी उठ रहा है कि बनारस में जो जगह नहीं दिया गया उसके बाद बीजेपी कह रही है कि कोई दिक्कत नहीं, हमारे पास आए ना, जहां मन वहां जगह देंगे, लेकिन आदमी तो जुटता नहीं।
नहीं नहीं, जगह देने की जहां तक बात है तो जगह उसने दिया ही नहीं भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने। और जगह अगर आज दे देगा तो हम कहते हैं कि बनारस में ऐसी ऐतिहासिक रैली होगी जो आज तक के इतिहास में पूरे देश में कहीं वैसा रैली नहीं हुआ होगा, वैसा रैली बनारस में होगा। और बनारस की ही धरती से, काशी विश्वनाथ की ही धरती से, बाबा विश्वनाथ की ही धरती से आदरणीय मुख्यमंत्री Nitish Kumar सर्वधर्म संपन्न जो नेता हैं वह आदरणीय काशी विश्वनाथ के धरती से ही शंखनाद करेंगे और वहीं से पूरे भारतीय जनता पार्टी का खात्मा शुरू हो जाएगा और भारतीय जनता पार्टी को कोई देखने वाला नहीं मिलेगा। भारतीय जनता पार्टी दो से आया था और दो पर ही भारतीय जनता पार्टी को चला जाना है।